Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक नई रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी Earth Element के लिए रीडिंग कर रही हूँ, Taurus Virgo Capricorn के लिए। आपको क्या बदलाव लाने हैं अपनी ज़िंदगी में जिससे कि आपकी, आपका जीवन अच्छा हो जाए, आप इजीली सारे काम अपने अच्छे से कर पाएँ। तो कौन से ऐसे चेंजेस लाने चाहिए जिससे कि लाइफ थोड़ा इजी हो जाए, डिफ़िकल्ट जो भी सिचुएशन है, डिफ़िकल्ट सिचुएशन वो कम हो जाए या आपको वो हैंडल करना आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देख लेते हैं क्या आता है। बाकी जो दो एलिमेंट रह गए हैं उनके लिए भी रीडिंग आ जाएगी, पेशेंस रखिए थोड़ा, ठीक है। तो अभी अर्थ साइन के लिए कर रही हूँ, तो अगर आपका zodiac sign Taurus Virgo and Capricorn है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और अगर आपको किसी के बारे में जानना है, उन्हें क्या बदलाव लाने चाहिए, अपने किसी लव वन के लिए अगर ये रीडिंग देखनी है तो आप देख सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं बिना देर करें और देखते हैं क्या चेंजेस लाने चाहिए आपको अपनी लाइफ में। ये general reading है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग ये टाइमलेस भी है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे तो आप देख सकते हैं। चलिए अभी स्टार्ट कर लेते हैं रीडिंग। क्या चेंजेस लाना चाहिए आपको अपनी लाइफ में? Deception and envy, solar plexus chakra, solar plexus chakra card है यहाँ पर, disruption, conflict and defeat, passion ignited, spiritual strength, recognition and reward, and ace of pentacles. ये, ये कार्ड सबसे अच्छा है यहाँ पर। Prosperity begins and power card from, from the bottom of the deck. Okay, तो यहाँ पर मुझे Earth Element आया है, यहाँ पर लियो है, यहाँ पर स्कॉर्पियो एरीज है, एरीज लियो सैस तो है ही definitely, and solar plexus chakra. आपको इस टाइम ये साइन मैंने इसलिए बताया, हो सकता है कि आपके पर्सन का हो, क्योंकि अभी लव लाइफ के बारे में भी अभी तक तो आया नहीं है, हो सकता है आ जाए। क्या चेंजेस लाने चाहिए आपको अपनी लाइफ में? देखिए गाइज, आप अपने ट्रू सेल्फ को नहीं पहचान पा रहे हैं, आप कहीं ना कहीं अपने आप को समझने में, परखने में कमी कर रहे हो। और इसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न क्या हो सकता है? एंगर।
आपकी लाइफ में काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट्स दिख रहे हैं, परेशानियाँ दिख रही हैं, आप बहुत जल्दी you know frustrate हो जाते हैं, आप बहुत जल्दी um, बहुत ऊंची आवाज़ में बात करना शुरू कर दे करते हैं। हो सकता है ये सिचुएशन राइट now आपके ऑफिस में हो रही है, आपको कोई कुछ कह रहा है, आप टॉलरेट नहीं कर पा रहे हो, आप उनको एकदम से सीधा जवाब दे देते हो, ठीक है। आप नहीं समझ पाते कहाँ आपको चुप रहना है, कहाँ आपको बोलना है। कुछ इस तरह की अम, बातें आप रिपीट कर रहे हो अपनी लाइफ में। ऐसा हो सकता है कि बहुत जल्दी आपका प्रमोशन होने के चांसेस हैं, आपको एक कुछ अवार्ड रिकॉग्निशन मिलने वाला है, लेकिन बिकॉज ऑफ योर टोन आप उस चीज़ को मिस कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ अपनी बातें नहीं बोलनी चाहिए या फिर आपको अपना अपनी अपनी बात नहीं रखनी है। अगर आप सही हैं तो आपको रखना चाहिए, लेकिन मैं आपको ये बोलूँगी कि अगर आप अपने ऑफिस में हैं तो आपको आपके लिए क्या इम्पोर्टेंट है। आप वहाँ जा रहे हैं, आपको वहाँ काम करना है, आपकी नौकरी है वहाँ पर, ठीक है, आपको अपनी नौकरी से प्यार करना है। तो अप, आपके लिए जो मेन चीज़ है वो है आपकी जॉब, उसे बचाने के लिए करो। और जो भी काम आप, आपके पास आ रहा है, आप ये समझिए कि इतने घंटे आपको वहाँ पर बिताने हैं, काम करना है, जैसा भी काम आ रहा है काम कर कर आप घर आ जाइए। और जब आप घर आ जाते हैं, आप सारी प्रॉब्लम सब कुछ वहीं छोड़ कर आइए और घर में एकदम एकदम बदल जाइए कि आपने जो भी अभी गो थ्रू किया, जो भी आपने देखा अपने ऑफिस में, वो सब ऑफिस का काम है, वो वहीं पर रह गया। अब मैं एकदम नॉर्मल पर्सन हूँ, कोई टेंशन नहीं है, कोई वरीज नहीं है, ठीक है, इस तरीके से। क्योंकि सोलर प्लेक्सस चाक्रा ये आपकी अर्निंग, आपकी आपकी सर्वाइवल के बारे में बताता है। तो इसको आपको मैनेज करना है, आप कैसे रिएक्ट करोगे, आप कैसे अपनी लाइफ में चीज़ों को बैलेंस करके चलोगे, कहाँ आपको बोलना है, कहाँ आपको इग्नोर करके चलना है, ये सारी चीज़ें आपको सोचनी पड़ेगी। कोई पर्सनल कनेक्शन तो वहाँ है नहीं ऑफिस में किसी के भी साथ, ठीक है। आपको काम आता है आपके पास, आपको करना है, आपको घर आ जाना है। क्यों किसी से लड़ाई करना, झगड़ा करना या कुछ प्रूव करके दिखाना वहाँ पर। बाकी आपकी लाइफ है, आप देखिए आपको क्या करना है। लेकिन ये एग्रेशन ना आपको आपकी लाइफ में टावर मोमेंट्स लेकर आ रहा है, जो कि आपके वर्क पर इम्पैक्ट डालता है सबसे ज़्यादा। आपके लिए कुछ अच्छा मुझे ऑप्शन आता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि आप वहाँ पर, क्योंकि दो बार वन नंबर आया है, ठीक है, एसिस के कार्ड्स हैं, हो सकता है कुछ अच्छा आप अट्रैक्ट कर रहे हो, हो सकता है नई कंपनी से ऑफ़र आ सकता है, ठीक है, तो आपका सैलरी इंक्रीमेंट हो सकता है। लेकिन फिर भी गाइस अपने बिहेवियर को ना बहुत पोलाइट स्मूथ बना लीजिए, क्योंकि ये आपको आगे चलकर बहुत ज़्यादा एक यू नो फ्रूटफुल रिजल्ट देगा। इस बिहेवियर को थोड़ा सा चेंज कीजिए, क्योंकि आप ऐसे अंदर से हैं नहीं कि आप बात छोटी छोटी बात पर गुस्सा हो जाएं, भड़क जाएं। आप ऐसे हैं नहीं, आपको अपनी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ बढ़ानी है तो आपको थोड़े चेंजेस तो लाने पड़ेंगे।
अगर ये चेंजेस नहीं आए तो डिवाइन के कनेक्शन में ज़्यादा नहीं आ पाओगे। थोड़ा सा टॉलरेट करना सीखो। हर जगह हमें कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं होती। कभी कभी लेट गो करना भी एक बहुत अच्छा स्टेप होता है, एक स्मार्ट स्टेप होता है, ठीक है? तो स्मार्ट खेलने की कोशिश करो। ये नहीं कि हर चीज़ को दिल से लगा के बस अब तो मुझे रिवेंज लेना या यहाँ पर जस्टिफिकेशन चाहिए आपको। इस तरह की बातें छोड़ दो, जहाँ इतना नेसेसरी नहीं है वहाँ आप अवॉइड कर कर आगे बढ़ जाया करें, ठीक है? तो ये कुछ चीज़ें आई आई हैं आपको ताकि ये टावर मोमेंट हट जाए आपकी लाइफ से। कंसीडर करना आप इस बात पर और सोचना कि क्या यही रीज़न है जो टावर मोमेंट ख़त्म नहीं हो रहा या आपके जो काम नहीं बन पा रहे हैं, यही एक रीज़न है इसके पीछे, तो इसको चेंज करो। आप चाहें तो एक फैमिली ट्रिप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, इससे आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। Queen of pentacles, five of pentacles. मुझे आपके वर्क एरिया में ही ज़्यादा इश्यूज दिख रहे हैं गाइस, तो आपको थोड़ा सा ना चुप रहना सीखना पड़ेगा आपको, वरना फिर डिले आता रहेगा आपकी लाइफ में, जो कि आपको नहीं चाहिए। आपको आगे बढ़ना है। देखो आपके कलीग्स के साथ आपकी नहीं बन रही है तो उनके साथ उनको क्यों आप झगड़ा वगड़ा कर रहे हो? नहीं बन रही तो आप कंपनी चेंज, मतलब उनके साथ मत बैठो, उनके साथ बात मत करो, ज़्यादा बातें शेयर मत करो। सारे कार्ड आपके वर्क से रिलेटेड ही आ रहे हैं, आपके वर्क में प्रॉब्लम्स हैं अभी काफ़ी। आपको थोड़ा सा ना एटीट्यूड में चेंज लाना पड़ेगा आपने, ठीक है? आप आप अपने आप को फ्री सम, समझा <clears throat> फ्री अगर आप अपने आप को समझेंगे तो सही रहेगा आपके लिए, और ज़्यादा चीज़ों को दिल से मत लगाओ, ठीक है? कोई ऑफिस में अपना सगा नहीं होता है, तो जितना हो सके अवॉइड करो और बाकी अपने काम पर ज़्यादा फोकस करो, ठीक है? इधर उधर की बातें सुनकर भड़कना नहीं है और अपने तरीके से अपनी सिचुएशन को हैंडल करो, ठीक है? क्योंकि एक अच्छा ऑप्शन कुछ आपके पास आते हुए दिख रहा है, हो सकता है इंक्रीमेंट हो जाए कुछ, या फिर अच्छी पोजीशन आपको मिल जाए, ठीक है? अपने पैशन को ज़्यादा फॉलो करो और अच्छा अच्छी तरीके से पीस के साथ अपना काम करो, ठीक है? एग्रेशन में कुछ नहीं रखा है, बस इतना मैं आपको बताऊंगी। और जहां आपको लगता है कि एनर्जी वेस्ट नहीं करनी चाहिए तो वहाँ बिल्कुल भी मत करो, ठीक है? अपने वर्क पे ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि ये टावर मूवमेंट जब तक नहीं हटेगा फिर प्रॉब्लम्स आती रहेंगी और फिर आप बोलोगे कि डिले हो रहा है, चीज़ें टाइम पर नहीं मुझे मिलती है, मैंने बहुत मैनिफेस्ट करा, बहुत ऐसा किया, लेकिन कमियां भी तो आप ही को देखनी है ना कि क्यों नहीं हो पा रहा है, क्या कमी रह गई, क्या ऐसा कर दिया जिसकी वजह से ऐसा ऐसा हो रहा है, ठीक है? तो अपने आप को देखो, सीखो और फिर इम्प्लीमेंट भी करना शुरू कर दो।
क्योंकि मुझे ज़्यादा ना अभी आपके career की तरफ से ही कार्ड्स आ रहे हैं, love life की तरफ से। love life में हो सकता है सब ठीक है, इसीलिए शायद कार्ड नहीं आए। बदलाव हम पूछ रहे हैं ना, क्या चेंजेस लेकर आना है, तो अभी आपको अपने वर्क एरिया में ही देखना है। अपने डर पर काम कीजिए, इसकी ज़रूरत है आपको, ठीक है। और थोड़ा सा बैलेंस बनाइए अपनी प्रैक्टिकल और स्पिरिचुअल लाइफ में, बनाना ही पड़ेगा वरना फिर काम नहीं बनेंगे आपके। थोड़ी अप्रोच देखो क्या लगा सकते हो आप। ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन किया करें। मेडिटेशन आपको ना, मेडिटेशन करोगे तो आपको you know आपको रिलैक्स मिलेगा, आपको पीस मिलेगा और आप अपने काम अच्छे से कर सकते हैं। तो मेडिटेशन भी कीजिए और साथ ही साथ आपकी सिचुएशन बदल जाए, ये टावर मोमेंट यहाँ से हट जाए, इसके लिए एफर्मेशंस बोलिए, पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलना शुरू कर दें, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने लाइफ में चेंजेस आप लेकर आ पाएंगे, वरना तो फिर ये स्ट्रगल चलता ही रहेगा और फिर आप बोलोगे कि डिले हो रहा है। तो डिले भी ख़त्म करना हमारे ही हाथ में है, ठीक है। क्योंकि आप अब आप देखो बहुत टाइम से एक जैसा कर रहे हो तो कोई चेंज नहीं आ रहा, थोड़ा चेंज करके देखो आप। और जो लोग आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है उनको अवॉइड करना शुरू कर दो, उनसे लड़ना झगड़ना कोई फ्रूटफुल नहीं रहेगा आपके लिए। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।